नमस्कार, आप सबका आपकी चैनल में स्वागत है। आज हम डिस्कशन करेंगे तीन स्टॉक के बारे में जो पोजिशनली काफ़ी अच्छा लग रहा है एंड आने वाले टाइम में काफ़ी अच्छा कर सकता है, उसका हम डिस्कशन करेंगे। एंड उसके पहले हम इंडेक्स के ऊपर डिस्कशन करेंगे। डिस्कशन स्टार्ट करने से पहले डिस्क्लेमर है, जो भी इंडेक्स और स्टॉक का हम डिस्कशन यहाँ पे करेंगे उसमें मेरी कोई भी बाय सेल या होल्ड की राय नहीं है, तो ये चीज़ आप ध्यान में रखें एंड सिर्फ एक एजुकेशनल पर्पस के लिए है। अब हम स्टार्ट करते हैं इंडेक्स से। तो हर बार हम देखते हैं इंडेक्स के ऊपर एंड लास्ट बार भी मैंने आप लोगों को बताया था कि अभी इंडेक्स स्ट्रॉन्ग टेरिटरी में है एंड आज भी आप देख रहे हो जो यहाँ पे चैनल पे ट्रेड हो रहा था वो ब्रेक होके रिट्रेस होके वापस बैक टू बैक अपसाइड यहाँ पे मूव कर रहा है। एंड लास्ट डे आप देखेंगे तो आपको बेरिश डे दिखाई देगा। माइट भी यहाँ पे अगेन रिट्रेस कर सकता है towards ten days and again यहाँ से एक अपसाइड आपको देखने को मिल सकता है। तो ओवरऑल अभी भी स्ट्रॉन्ग टेरिटरी में है, यहाँ पे ज़्यादा फॉल की मतलब उम्मीद नहीं है। आ, अभी आप देखेंगे तो अबाउट टेन डेज ये में है, तो आ, यहाँ पर मूव हो सकता है टूवर्ड्स टेन डेज एंड थोड़ा सा ज़्यादा यहाँ पे क्या है कि फॉल आएगा तो टूवर्ड्स ट्वेंटी डेज तक ये मूव कर सकता है, वापिस यहाँ से रिवर्स हो सकता है। तो ये चीज़ ध्यान में रखें। ओवरऑल सपोर्ट यहाँ पे ट्वेंटी थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड के आसपास है and twenty three thousand seven hundred के आसपास है। निफ्टी की मैं बात कर रहा हूँ, अभी ट्वेंटी फोर थाउजेंड पे ट्रेड कर रहा है, so twenty three thousand seven hundred and twenty three thousand five hundred four hundred के आसपास एक सपोर्ट है। Next one is bank Nifty. Bank Nifty का भी आप देखेंगे तो ये भी एक चैनल जैसे मूव कर रहा है, अपर साइड ब्रेक करा, रिट्रेस करा एंड अगेन अप गया एंड अगेन यहाँ पे एक आपको फॉल देखने को मिल रहा है लास्ट दो दिन से, तो माइट भी यहाँ पे ये टेस्ट कर सकता है टेन डेज एंड ये जो लाइन आप देख रहे हो दिस रेजिस्टेंस लाइन यहाँ पर आपको टेस्ट करता हुआ दिख सकता है। सो यहाँ पे एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है 51,600 के आसपास एंड नेक्स्ट सपोर्ट इज 51,100। तो यहाँ से ये रिवर्स हो सकता है, तो ये चीज़ आप ध्यान में रखो। तो ये था Nifty and bank Nifty. Next one is small cap index. इसका चार्ट काफ़ी इंटरेस्टिंग लग रहा है। यहाँ पे आप देखेंगे तो स्ट्रॉन्ग रिकवरी आई एंड अभी एक रेंज में चल रहा है, बहुत नैरो रेंज में चल रहा है। तो अपर साइड अगर ब्रेक करता है तो आपको यहाँ से थाउजेंड पॉइंट, पंद्रह सौ पॉइंट का एक मूवमेंट देखने को मिल सकता है एंड डाउन साइड यहाँ पे ब्रेक होता है तो आपको टूवर्ड्स seventeen thousand five hundred, seventeen thousand six hundred के आसपास आपको जाता हुआ दिख सकता है। तो यहाँ पे फाइव हंड्रेड, सिक्स हंड्रेड पॉइंट का डाउन साइड भी देखने को मिल सकता है अगर लोअर पार्ट ब्रेक करता है तो आपको देखना है स्मॉल कैप का इंडेक्स है तो आप देखेंगे स्मॉल कैप स्टॉक में अभी मूवमेंट चौपी हो गया है ड्यू टू आप देख सकते हो स्मॉल कैप इंडेक्स यहाँ पे साइडवेज मूव कर रहा है। तो इसमें एक अच्छा मोमेंटम तभी आएगा जब ये अपर रेंज ब्रेक होगा, अदरवाइज वापिस यहाँ पे नीचे की ओर मूव कर सकता है। नाउ नेक्स्ट हम डिस्कशन करते हैं स्टॉक के ऊपर। अब तीन स्टॉक के ऊपर डिस्कशन करेंगे एंड लास्ट में मैं आपको दो स्टॉक और बताऊंगा जो आपको स्टडी करने हैं, तो वो आपको आ, मैं लास्ट में बताता हूँ। सबसे पहला जो स्टॉक आप देखेंगे तो स्टॉक का नाम है टेक्स रेल, टेक्समैको रेल। टेक्समैको रेल का आप देखेंगे तो एक लंबा बेस यहाँ पे बना है, आप देख सकते हो। कप एंड हैंडल भी आप यहाँ पे देख सकते हो, ब्रेकआउट हुआ है एंड ऑब्वियसली यहाँ पे ब्रेकआउट लेवल 220 के आसपास था एंड अभी ट्रेड कर रहा है 250 के आसपास, तो ऑलरेडी मूव हो चुका है, 10% अप है यहाँ पे ब्रेकआउट लेवल से। तो थोड़ा सा वेट करें, if you get little lower side then it would be good, right. And आप अर्निंग भी देख सकते हो, काफ़ी अच्छा अर्निंग आ रहा है एंड वॉल्यूम भी अच्छा है ब्रेकआउट के टाइम। तो थोड़ा सा रिट्रेसमेंट पे आप देख सकते हो एंड थोड़ा सा आप वेट करेंगे तो that would be better, but overall setup is looking very good, right. तो सेटअप काफ़ी अच्छा दिख रहा है इस स्टॉक में, तो ये स्टॉक आने वाले टाइम में काफ़ी अच्छा कर सकता है। Next one is Gulf Oil lubricant. Gulf Oil का चार्ट आप देखेंगे and look at the volume, जो पिछले वीक का वॉल्यूम था वो हाईएस्ट वॉल्यूम था, right. And look at the breakout, very powerful breakout. And इसका आप देखेंगे तो 2018 का रेंज यहाँ पे ब्रेकआउट हुआ, तो ऑलमोस्ट आफ्टर अ 6 ईयर जो ये रेंज ब्रेक हुआ, तो इसमें एक अच्छा मोमेंटम आपको देखने को मिल सकता है। एंड मेक श्योर अभी जो डिस्कशन कर रहे हैं सभी पोजिशनली है, ऐसा नहीं है कि एक दो दिन के लिए है। तो थोड़ा सा यहाँ पे हो सकता है कि ये नीचे आ जाए और कंसोलिडेट करे एंड उसके बाद ये स्टार्ट करे, तो ये चीज़ आप ध्यान में रखें। ऐसा नहीं है कि यहाँ पे मैं डिस्कशन कर रहा हूँ एंड कल से ही स्टॉक चलने लगेगा, ऐसा आप क्या है कि हर एक स्टॉक में आप नहीं होगा। एंड मैं यहाँ पे ही आपको क्लियर कर ला, कर रहा हूँ कि ये चीज़ आप ध्यान में रखें। ब्लाइंडली आप कहीं पे भी किसी भी स्टॉक में एंटर ना हो, अदरवाइज दिक्कत होगी। काफ़ी सारे लोग ब्लाइंडली कहीं पे भी एंटर हो जाते हैं, उसके बाद मैसेज आते हैं अब क्या करूँ। तो आप सोचो ना, अभी ब्रेकआउट लेवल से यहाँ पे हायर पे ट्रेड कर रहा है, थोड़ा सा आप वेट कर सकते हो, जहाँ पे एक right time and right opportunity मिले उस टाइम आप उसमें एंटर कर सकते हो, राइट। तो ये था गल्फ ऑयल जो आने वाले टाइम में काफ़ी अच्छा कर सकता है। लुक एट द वॉल्यूम जो काफ़ी स्ट्रॉन्ग दिख रहा है। And last one is Indian Hume Pipe. इसका चार्ट आप देखेंगे, मैं मंथली में दिखाता हूँ। इंडियन ह्यूम पाइप का आप चार्ट देखेंगे तो मंथली ब्रेकआउट यहाँ पे मंथली ब्रेकआउट हुआ है यहाँ पे एंड वॉल्यूम काफ़ी ज़्यादा है, आप देख सकते हो। पिछले एक साल में आप देखेंगे तो वॉल्यूम ज़बरदस्त रहा है, मंथली वॉल्यूम है ये, तो ओवरऑल काफ़ी बाइंग, स्ट्रॉन्ग बाइंग हुई है, तो आने वाले टाइम में काफ़ी अच्छा कर सकता है। तो ये स्टॉक भी मुझे काफ़ी स्ट्रॉन्ग दिख रहा है। तो पोजिशनल के लिए ये तीन स्टॉक मुझे काफ़ी पसंद आ रहे हैं एंड आने वाले टाइम में काफ़ी अच्छा कर सकते हैं। एंड दो स्टॉक जो मुझे बताने थे, एक था आईजीएल जो आप देख सकते हो पोजिशनल के लिए, जो काफ़ी स्ट्रॉन्ग दिख रहा है, एंड दूसरा सेम एमजीएल। तो ये दो स्टॉक आप स्टडी करना, इसमें आपको क्या दिख रहा है, क्या लेवल आपके हिसाब से बन सकते हैं, वो आपको स्टडी करना है। तो ये दो स्टॉक आपको स्टडी करने के लिए आई होप आपको ये तीन स्टॉक पसंद आए होंगे। एंड अगर वीडियो आपको पसंद आ रहा है तो आप चैनल को लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। तो आज के लिए इतना ही, वापस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।